नमस्कार छात्रों, राश्ट्रिय मुक्त विद्याले सिक्षा संस्थान में आप सभी का मैं डॉक्टर विक्रम जी सिंग स्वागत करता हूँ. आज हम सब कोर्स कोर्ट 504 के तहट प्रारंभिक स्थर पर गनीज सिच्छन की समस्या प्रस्तुतिकरन बिदी पर चर्चा करेंगे. समस्या प्रस्तुतिकरन नएने प्रकारों के समस्याओं को बनाने या उसी समस्या का पुना निर्मान करने की प्रक्रिया है. अर्थात यह समस्याओं के अंदर समस्याओं को खोजने की प्रक्डिया है और इसी दोरान हम उस समस्या को सुल्जाने की कोशिस भी करते हैं वर्तमान में इस बीदी का काफी महत्त दिया जा रहा है क्योंकि इस बीदी के द्वारा छात्र में स्यंव समस्या को बहतर ढंग से पहचान कर उसे सुल्जाया जाता है। जब बच्चे समस्या का खुद से संग्रचना करते हैं उसका सुत्री करन करते हैं तो अवस्य ही वे समस्या को पहचानते हैं इस परकार जब छात्र समस्या को स्यंव पहचानते हैं तो उसमें समिलित होकर उसे बहतर ढंग से हल करने की कोशिस करते हैं। जैसा कि आइंस्टाइन एंफिल्ड ने 1938 में कहा है नए प्रस्णों का निर्मान, नए संभावनाओं की तलास, पुराने प्रस्ण को नजरिये से देखना, रचनात्मक कल्पना प्याधारित है यों बेग्यानिक सोच को बढ़ावा देता है। अर्थात, जब हम प्रस्णों के अंदर नए संभावनाओं को खोशते हैं, जब उनमें नए नए प्रस्णों का निर्मान करते हैं, तो अवस्थ से ही ये हमारी स्रीनात्मक सोच को बढ़ावा देता है और उसके साथ साथ हमारी बैग्यानिक दिष्टिकोन भी बिक्सित होती है, समस्या समधान की प्रक्रिया में हम समस्या प्रस्णों की अंदेखी कर देते हैं, जबकि वास्ता में समस्या प्रस्णों को भी महत्तों देना आवस्क है, चाया तर यह देखा गिया है, बिद्यालों में समस्या को दिया जाता है और उसके लिए सुत्र दिये जाते हैं, जिसको बच्चे अनुसरन करके उस समस्या का हल निकालते हैं किन्तु अगर इसके बजाए समस्या प्रस्तिती करन को महत्व दिया जाए उसे समझा जाए उसमें विविन समस्याओं की पहचान की जाए तो अवस्य ही उनके समस्या समधान की प्रक्रिया में मददगार साबित होगा एक समस्या को यदि हम समझना चाहें तो Charles and Lester द्वारा उसे इस तरह परभासित किया गया है एक समस्या उस कार की भाती है जिसके लिए व्यक्ति जिसे वह कार मिला है उसके समधान के लिए ततपर होता है व्यक्ति को समस्या के समधान के लिए कोई पहले से बना बनाया प्रक्रिया उपलब नहीं होती है अर्थात वह आरम से ही उस समस्या के समधान की तरफ प्रेदीत रहता है व्यक्ति उसके सुल्याव के लिए विभिन परकार के समाधान वीदियों का प्रयोग करता है समस्या प्रस्तुती करन को ब्राउन एन वाल्टर ने 1993 में इस तरह परभासित किया कि समस्या प्रस्तुती करन गनीत पाठ चारिया की एक बहुत ही महत्पून आंग है समस्या प्रस्तुती करन को इस परकार पर भासित किया है कि समस्या प्रस्तुती करन नए समस्याओं के संग्रशना एवं ऐसे प्रस्नों जिससे वर्तमान प्रस्तिती को और बहतर डंग से समझा जा सके एवं समस्या के समाधान के दोरान उसके समस्या के पुननिर्मान के कौसल को दरसाता है ब्राउन एन वाल्टर दोरा समस्या प्रस्तुतिकरन का एक और परिभासा उपलब्ध है जिसे हम इस तरह देखते हैं छात्रों की समस्या प्रस्तुतिकरन की स्वतंत्ता उनमें विवीन परकार के सोच, उनमें समस्या समाधान खौसल, उनके गनीतिय समझ यवंग गनीतिय वधानों को मजबूत बनाने में सहायक होता है। इसके साथ ही समस्या प्रस्विति करन छात्रों के पाठ्य पुस्त को यवंग सिक्षक पर निर्भरता को कम करती है और उन्हें सिक्षा के साथ बैधर ढंग से जोड़ती है। अर्थात जब बच्चे समस्या को स्वें प्रस्तूत करते हैं तो वे उस समस्या को समधान करने में स्वें सम्मिलित होते हैं और इस परकार वो सिक्षक पर उनकी निर्भरता कम होती है और वे स्वें समस्या के हल में भली भाती जूर जाते हैं। चात्रों को समस्या प्रस्तूत करन का मौका देने से उनमें चिंतन एवं परावर्तन का भाव का विकास होता है। जब सिक्षक के जगा छात्र समस्या प्रस्तूत करते हैं तो उनमें समस्या को लेकर स्वामित्व का भाव विक्सित होता है और ज्ञान को अरजित करने में वेरूची के साथ महनत करते हैं कनिंगम 2004 में समस्या प्रस्तितिकरन के बारे में बताया है कि समस्या प्रस्तितिकरन विधी से छात्रों के जिग्यासा का काफी विकास होता है और वे काफी मन लगाकर गनितिय अधीगम में समिलित होते हैं समस्या प्रस्तितिकरण को बहतर ढंग से समझने के लिए इसके अंदर what-if-not strategy को समझना बहुत ही आवेसक है ब्राउन एंवाल्टर ने 1993 में समस्या प्रस्तितिकरण के संदर में यह सुजहाओ दिया है कि समस्या पस्तिती करन एवंग समस्या प्रसमाधान के द्वारा गनीत सिच्चा में क्या हो अगर नहीं रनीती का प्रयोक किया जाए यह सिजहाओ इस बात पर अधारित है कि किसी समस्या से संबंदित आयामों या गुनों को यदि थोड़ा बदल दिया जाए तो इससे बहुत ही खोजी परकार के समस्याओं का जनम होता है जो काफी रूची कर जाच के लिए प्रुसाहित करते हैं अगर किसी समस्या में कुछ फेर बदल किया जाए उसके विविन आयामों को थोड़ा बदल दिया जाए तो उसमें विविन परकार के समस्याओं की पहचान की जा सकती है और उन समस्याओं की पहचान के द्वारा हम मूल समस्या का समधान हासिल कर सकते हैं क्या हो अगर नहीं रन्निती या What if not strategy तीन सी धानतों पर काम करता है पहला समस्या से संबंदित आयामों को टै करना दूसरा क्या हो अगर नहीं रन निती का प्रयोक करना ये उनकी तीसरा इससे संबंदित नए प्रसनों का निर्मान करना या च्छात्रों में विभीन परकार के तत्यों पर चचा करने के लिए मौका परदान करता है अर्थात इसमें जब हम समस्या को लेते हैं तो उनमें विभीन विभीन परकार के बदलाव लाकर या देखने की कोसिस करते हैं कि क्या हो अगर नहीं रननीती अर्थात अगर उसमें कुछ बदलाव कर दिया जाए अगर उसके कुछ पक्षो को जोड़ा या घटा दिया जाए तो उस समस्या पे क्या प्रभाव पड़ेगा इस परकार इस समस्या को हम बहतर ढ़ंग से समस्त केंगे और इस परकास छात्र इन विभीन समस्याओं के समाधान के द्वारा मूल समस्या को हल कर पाएंगे गनितिय समस्या प्रस्तुतिकरण के विभीन परिपेच्छ हैं इन परिपेच्चों के समझने से हम समस्या प्रस्तुतिकरण की वीधी को बेहतर ढंग से समझ पाएंगे पहला परिपेच्च है समस्या प्रस्तुतिकरण की रचनात्मक गतिवीधी या असाधारन गनितिय च्हमता की विशेशता अर्थात समस्या प्रस्तुती करन स्वे में एक रचनात्मक गतिवीदी है और इसके दौरा बच्चों में विविन परकार की गनितिय च्छमता का विकास की संभावना नीत है। समस्या प्रस्तुतिकरन का दूसरा परिपेच्छ समस्या प्रस्तुतिकरन की पूछताच उन्मुक या इंक्वाइरी ओरियंटेट निर्देशन की विशेशता है अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन स्वे में ही पूछताच उन्मुक निर्देशन को बढ़ावा देता है इसमें बहुत सारे प्रस्णों के पूछने, उनके जवाबों को ढूनने और इस परकार उस समस्या को हल करने की विशेश्था दिखती है इसका तीसरा परिपेच समस्या प्रस्तुतिकरन में गनीतिया, गतिविदी की प्रमुक्ता की विशेश्था अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन में हमेशा ही विवीन परकार के गनितिय गतिवीदी सामील होते हैं इसमें बहुत सर परकार के गतिवीदियों के साथ हम उस समस्या को समाधान करने की कोशिस करते हैं इसमें अगर अन्य परिपेच्छों को देखा जाए तो समस्या प्रसुतिकरन का छात्रों में समस्या समाधान को बढ़ाने की बिसेस्ता भी दिखती है अर्थात जब छात्र समस्या प्रसुतिकरन के द्वारा गनीच सीखते हैं उसके द्वारा वे विभिन प्रकार के समश्याओं के समाधान को बढ़ाने में भी अगरसर होते हैं अर्थात उनमें समश्या समाधान के कौसल का विकास होता है इसके साथ साथ समस्या प्रस्तुती करन की छात्रों की गनीतिय समझ को पड़कने की बिसेस्ता भी सामने दिखती है अर्थात समस्या प्रस्तुती के करन के द्वारा हम छात्रों की गनीतिय समझ को पड़क सकते हैं कितना गनीत जान रहा हैं, और गनीत में कैसे आगे बढ़़ रहे हैं उन में गनीत सीखने में क्या-क्या तृतिया उत्पन हो रही हैं, इस परकार हम उनकी गनीतिय समझ को पड़क कर उन्हें उप्युक्त नीदेशन द chegrement उनकी गनीतिय और धारनाओं को समझ को और मजबूत कर सकते हैं समस्या प्रस्तूती करन की छात्रों में गनीत के प्रती अविरुची में विकास करने की विसेशता है अर्थात समस्या प्रस्तूती करन के द्वारा छात्रों में गनीत के प्रती रुची उत्पन करने की विसेशता है छात्र जब स्वेंच से समस्या प्रस्तूत कर करते हैं तो उनमें कहीं न कहीं गनीत के प्रती रूची का विकास होता है वे गनीत को पसंद करते हैं और उस तरह वह समस्याओं को अपनाकर उसका हन निकालने की कोशिस करते हैं समस्या प्रस्तुतिकरन के कुछ अधारबूत सी धान्त भी हैं, जिसमें से पहला सी धान्त है, समस्या प्रस्तुतिकरन छात्रों के समस्या समाधान प्रक्रिया से प्रेरित होना चाहिए, अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन हमेशा से ही किसी ना किसी समस्या के समाधान के और मूल समस्या का समाधान तक नहीं पहुंच पाएं अर्थात इसमें हमेशा यह सोच होनी चाहिए कि किस तरह मूल समस्या का समाधान निकाला जाए इसमें दूसरा सिध्धान्त है प्रतिदिन की गतिविदियों यह गनितिय प्रसीतियों में समस्या का सुत्रिकरन होना चाह दिखें वो हमारे दैनिक जीवन या छात्रों के दैनिक जीवन से प्रेरित होने चाहिए इस से छात्र उसमें रुची के साथ जुड़ पाएंगे और उन समस्याओं के समाधान के द्वारा वो अपने दैनिक जीवन के विभिन गनितिय समस्याओं या गनित से जुड़े समस् भी हल कर सकेंगे समस्याओं के प्रस्वितिकरन में विभीन परकार के उधारन या विस्यों को समलित किया जाना चाहिए अर्थात समस्या प्रस्वितिकरन के समय हमें विभीन परकार के उधारनों के द्वारा पहले बच्चों को इस बिधी की विश्यस्ताओं को समझाना चाहिए जिससे कि वह इस बिधी का परियोग कर सकें विविन परकार के प्रस्ण प्रूश सकें यह उनक्त ही इन प्रषनों का हल करते समय धीरे-धीरे मूर समस्या के यह हल Тक पहुंश सकें एक उत्कृिष समस्या प्रस्तूती करन बीधी में हम क्या कैरन नितियां अपना सकते हैं, किन-किन प्रस्नों का उत्तर दे सकते हैं, जिसके द्वारा हम भैतर समस्या प्रस्तूत कर सकें, उनमें खुश्च, इस परकार के प्रस्न हो सकते हैं, जिसके द्वारा हम नए प्रस् सकते हैं इस समस्या में कौन-कौन से प्रमुख विचारों को प्रस्तूत किया गया है हमने इसी परकार के विचार और कहां देखे हैं इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम यह प्रस्ट भी पूछ सकते हैं क्या हम इन जानकारियों को किसी अन्य परकार से प्रयोग कर इस समस्या का समधान निकाल सकते हैं क्या हमारे पास इस समस्या को समधान करने के लिए प्रयाप जानकारिया हैं अगर हमें यह जानकारी नहीं दी जाती तो हम किस तरह की समस्या तक पहुँचते हैं। हम किस परकारी में से कुछ जानकारियों को बदल सकते हैं। तब यह समस्या क्या हो जाएगी। इस परकार इन प्रस्णों का उतर देते हुए हम भीविन परकार के समस्या प्रस्तुत कर सकते हैं और मूल समस्या का समधान कर सकते हैं समस्या प्रस्तुती करन के लिए भीविन दृष्टी कोन है जिसमें किल पैट्रिक के 1987 में दिये गया दृष्टी कोन प्रमूख है उन्होंने बताया कि किसी भी समस्या के समाधान के दो चरण हो सकते हैं एक जिसमें की नए समस्या की रशना की जाए और उसमें जान बुझकर कुछ सर्टे या प्रसितियों में बदलाव किये जाए जिससे या पता चले की नए समस्या क्या होगी और दूसरा जब कोई समस्या हल हो गई है तो उसे पलट करी यह देखा जाए यह अगर उसमें विविन बदलाव किये जाएं तो उसके समधान पर क्या परवाव पड़ता है उधारन के लिए एक प्रस्ण लेते हैं जैसे कि राम एवंग उसके पिता की आयू का योग 35 है यदि पिता की आयू बेटे की आयू से चार गुनी हो तो राम एवंग उसके पिता की आयू क्या होगी यह प्रस्ण जब छात्रों के सामने रखा जाए तो इसमें विभीन परकार के बदलाव कर समस्या को समधान करने की कोशिज की जा सकती है जैसे कि इसमें इस परकार के प्रस्ण पूछे जा सकते हैं कि राम इवंग उसके पिता की आईवी का योग अगर 40 हो या यदि पिता की आईवी बेटे की आईवी से पांच गुनी हो या अगर उनके आईवी का योग अभी 40 है तो दो साल बाद उनके आईवी का योग क्या होगा इस परकार के विभीन प्रस्ण पूछ किर हम धीरे धीरे इस समस्या को हल करने की कोशिज करते हैं इसी के साथ स्टैन ओवी ने 1996 में समस्या प्रस्थित करन के अपने दिश्टिकोन को दिया है इसमें भीविन परकार के प्रस्णों की पूछने की संभावनाय बताई गई है यह प्रस्ण भीविन परकार के हो सकते हैं मुक्त प्रकार के प्रस्ण या Open Innet Question समझ्या से मिलте जूलते प्रशन encuent lass Temple समाज्या की समध्धान से मिल जूलते प्रशन questions related to the solution of the problem उस समझ्या से समंधिट सिधान से मिल्से जूलते प्रशन are questions related to the theories related to the problem कि सी इय गैचित्र आरेक स्मम्धित प्रशन problems related to the pictures or graph इसी परकार किसी दिये गए समस्या से नए समस्याओं का सुत्री करन किया जा सकता है और इसी के साथ जीवन के विविन परस्थितियों से जुड़े हुए प्रस्नों का नेमान भी किया जा सकता है उधरन के लिए अगर एक व्यक्ति ने 350 रुपे में साइकिल खड़ दी और एक साल बाद उसे अपने दोस्त को बेच दिया इस परस्थिति को अगर चात्रों को दिया जाए और उनसे विविन परकार के प्रस्न पूछे जाएं जिससे उनमें समस्या की पहचान, समस्या को प्रस्तुत करने, समस्या को हल करने, इत्यादी कोसल का विकास हो सके करने की जरूरत है इस परस्थिति में हम नीन परकार के कुछ प्रस्न पूछ सकते हैं से कि दिये गे प्रस्थिती को एक गनितिय समस्या का रूप दे अर्थाथ इस प्रस्थिती को एक गनितिय समस्या के रूप में त्यार करें और इसी के साथ एक और प्रस्थिती भी पूछा जा सकता है कि दिये गे प्रस्थिती से समंदी तीन परकार के प्रस्थनों को त्यार करें अथ्हात इसी प्रस्थिती से मिलते जुलते की नितीन और प्रस्थितियों का निर्मान करें और उस era का निर्मान करें इस तरह हम देखते हैं कि समस्या प्रस्थूती करन गनी सीख़ने में चलतरों की बहुत मदद कर सकता है तो विद्यार्थियों आज हम लोगोंने समस्या और परस्तूति करण के सिध्धांत क्या है समस्या प्रस्तिकरण में किन-किन बातों का ध्यान दिया जाता है इस परकर समस्या प्रस्तिकरण के द्वारा गनीत में विभिन समस्याओं के हल को निकाला जा सकता है आसा है आप सभी को यह चर्चा पसंद आई होगी और आप इससे जरूर लाब उठाएंगे नन्यवाद